येस बैंक के संकिट पर स्टेट बैंक ओफ इंडिया ने कहा है कि कानूनी प्रवधानों के मुताबिक स्बी येस बैंक के उनंचस फीसदी शेयर खरीद सकती है शनिवार को मुंबई में एक प्रेस कॉंफरेंस में SBI चेयरमेन रजनिश कुमार ने कहा कि SBI येस बैंक में फिलहाल 25ечение करोड रुपए निवेश करने चा रहा है SBI चेर्मेन ने कहा कि हमारी लिगल टीम निवेश की योजना पर काम कर रही है उन्होंने कहा कि हमने स्टोक एक्सचेंज को बता दिया है कि SBI Yes Bank में उननचस फीसिदी हिस्सेदारी खरीदने पर विचार कर रही है निवेश पर अंतिम फैसला SBI का बोड कर करेगा रजनीश कुमार ने कहा कि SBank के खातधारकों पर कोई खत्रा नहीं है रजनीश कुमार ने कहा कि कुछ दिनों की बात है खाताधारकों का संकर दूर हो जाएगा उन्होंने कहा कि जो लोग SBI में निवेश करना चाहते हैं कि उसके लिए ये एक मोका है रचनीश कुमार ने कहा कि उनकी कोशिश है कि निवेश योचना को रिजर्व बैंक की समय सीमा से पहले ही पास करा लिया जाए रजनीश कुमार ने SBI को निवेश योजना को विस्तार से बताते हुए कहा कि निवेश प्लान पर विचार करने के बाद हम 9 मार्च को फिर से रिजर्व बैंक के पास जाएंगे उन्होंने कहा कि SBI ने Bombay Stoke Exchange को बता दिया है कि SBI बोट ने Yes Bank में निवेश को सैधान्तिक मंजूरी दे दी है उन्होंने कहा कि 26 परतिशत शेर में 3 साल का लोक इन है यानि कि एक बार खरीदने के बाद 3 साल तक के लिए इन शेरों को कोई नहीं बेचा जा सकता उन्होंने कहा कि अगर SBI अकेले निवेश करती है तो 2450 क्रोड रुपया निवेश किया जा सकेगा SBI ने कहा कि नीजी निवेशक Yes Bank में निवेश करने की योजना बना रही है इसमें कुछ अच्छे नाम भी है रजनिश कुमार ने यह भी कहा कि हम सहयोगी निवेशकों की तलाश कर रहे हैं जो कोई भी पाच फिस्दी से ज्यादा शियर खरीदना चाहता है उसके लिए कुछ नियम है उन्होंने कहा कि हमारे निवेश टीम पूरे परिदिश्य पर विचार कर रही है SBI के मूल निवेशकों काभी भरोसा बढ़ाया है उन्होंने कहा कि इस निवेश की वजह से SBI की निवेशकों को चिंता करने की जरूरत नहीं है हम ऐसे निवेश करते रहते हैं, ऐसे निवेश में हमें अच्छे रिटर्म की उमीद रहती है, कोई भी उपकरम चाहे उसका स्वामित्व कुछ भी हो, वो रास्ट ये संपत्ती है इन इन यवेश अरे रही हो रास्टो अव में एंपकरम चाहे तो प्रफ इन रिट रहां प्रफ ये को चृश्ट की सेंट रहते हैं लिए यह लिए भी टार्म करिन दिखो किस्ट प्रफ फॉर्श पर्फ वामांट इस रहायर इन तो यव प्रेश्वेयों आधरण लाड़ इलुट लुट इस करोशे हैं। and they were in but the board was already in talks with them so are these the same people who you are in talks with there are many potential investors after seeing the scheme they have approached us and there are some good names what we have to keep in mind that whatever and whoever is the co-investor or has willingness there are two three things there one is that what are the RBI guidelines so anybody who wants to go above 5% they have to meet the fit and proper criteria of Reserve Bank of India if they are foreign institutional investors they have to be eligible under foreign FDI or FBI guidelines so there are certain regulatory norms when it comes to investment in the financial sector like share and subscribe and never jbd banquets lie incredible marriage palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti garden world-class catering century air condition lush green lawns state-of-the-art lightning a perfect venue for wedding launching and parties Rajgharana and Jyoti garden a JBD banquets enterprise